नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी, क्या हाल चाल सभी के? हाँ भाई, very good afternoon, very good afternoon सभी को, कैसे हैं सभी? चलिए तो हम करते हैं आज एक और नई क्लास की शुरुआत। आज से हम अल्टरनेट डेज, है ना, जैसे अभी आपको केमिस्ट्री की भी क्लास मिली थी, बायोलॉजी की भी क्लासेस मिली थी, तो हम अल्टरनेट डेज जो क्लासेस चला रहे हैं उनमें हम हर एक चैप्टर को डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो रोज 12 बजे आपकी केमिस्ट्री क्लास होगी एक दिन, और अगले दिन फिजिक्स की क्लास। तो एक दिन केमिस्ट्री, एक दिन फिजिक्स, एक दिन केमिस्ट्री, एक दिन फिजिक्स, यह चलता रहेगा। ठीक है, very good afternoon, very good afternoon, very good afternoon सभी को। तो आज हम फिजिक्स की क्लास में, या आज से हम फिजिक्स की क्लास में क्लास ट्वेल्थ का पहला चैप्टर पढ़ने वाले, विद्युत आवेश और क्षेत्र। आज हमारा इसका पहला लेक्चर है एल वन। तो विद्युत आवेश क्या होता है और विद्युत क्षेत्र क्या होता है और यहां से हमें क्या-क्या पढ़ना है वो सब कुछ डिटेल में देखना शुरू करते हैं। तो क्लास ट्वेल्थ का यह पहला चैप्टर हम शुरू करने जा रहे हैं और बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से प्लस बोर्ड एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। मतलब बोर्ड के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और नीट के लिए भी ये चैप्टर बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है, विद्युत आवेश और क्षेत्र। ठीक है, तो ये वाला चैप्टर अभी हम आज से डिटेल में पढ़ना शुरू करेंगे। रोज, हाँ, रोज 12 बजे क्लासेस होंगी, तो इसमें एक दिन फिजिक्स एक दिन केमिस्ट्री होगा, और हम जब फिजिक्स पढ़ेंगे तो पूरा डिटेल में पूरा चैप्टर मैं आपको पढ़ाने वाला हूं यह विद्युत आवेश और क्षेत्र। इस चैप्टर में हमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट सी बात है ये भी देखते हैं, और एक चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है पहले यह भी समझ लेते हैं। अगर मैं नीट के एग्जाम की बात करूं तो पिछले 3-4 साल में हर साल इसमें इस चैप्टर में से 2 से 3 सवाल आ रहे हैं, मिनिमम 2 सवाल आ ही रहे हैं। और ये चैप्टर जो है वो आने वाले चैप्टर्स का बेस निर्धारित करता है। साथ ही साथ अगर आप क्लास ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं इस साल बेटा, तो आप लोगों के लिए ये चैप्टर काफी ज्यादा फायदेमंद रहने वाला है, क्योंकि हर बोर्ड में ये चैप्टर मिनिमम 10 से 12 नंबर का आता है। तो काफी बढ़िया चैप्टर है, काफी बढ़िया चैप्टर है। और, और ये चैप्टर को पढ़कर आप अपने बोर्ड प्लस नीट दोनों में मार्क्स बढ़िया लेकर आ सकते हैं, है ना। तो वेरी गुड आफ्टरनून सभी को, वेरी गुड आफ्टरनून सभी को। सोलंकी, श्रीकांत, उदित, अर्पिता, मंजीत, रानी, अल्पना, रिया, रामकेश, अनु, अनुज, सनशाइन, आर्यन, चलिए, तो वेरी वेरी गुड आफ्टरनून सभी को, वेरी गुड आफ्टरनून सभी को। तो एक बार जल्दी से इस सेशन को लाइक कर दीजिए और ये वाली जो क्लास है अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना। भले ही वो बच्चा नीट के लिए पढ़ रहा हो या ना पढ़ रहा हो, बोर्ड के लिए पढ़ रहा हो या ना पढ़ रहा हो, आपको ये क्लास अपने हर एक बच्चे के साथ, मतलब कि हर एक मित्र के साथ, स्कूल में आपका जो भी मित्र है उसके साथ शेयर जरूर करना ही है ना। तो पहले एक बार जल्दी से लाइक करो और एक वादा करो कि हाँ सर ये वाली क्लास जो है हम अपने हर एक दोस्त के साथ शेयर जरूर करेंगे। क्यों करना है शेयर, पहले ये भी कारण हमें समझ में आना चाहिए ना, क्योंकि फिजिक्स फिजिक्स में हर चीज का कारण होता है, तो ये कारण हमें समझ में आना चाहिए, क्योंकि ये फ्री क्लासेस चलेंगी अब, और ये जो फ्री क्लासेस चल रही है यूट्यूब पर, मैं चाहता हूं कि इसका फायदा सबको मिले। मतलब वो बच्चा जेई के लिए पढ़ रहा हो, नीट के लिए पढ़ रहा हो, बोर्ड के लिए पढ़ रहा हो, उससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि फिजिक्स फिजिक्स है। तो ये इस क्लास का फायदा हर एक आपके दोस्त को मिलना चाहिए, ताकि उसे भी पता चले कि भाई असल में हमें इस चैप्टर में पढ़ना क्या क्या था और क्या क्या इंपॉर्टेंट था। ठीक है, चलिए, तो क्या सभी तैयार है? क्या हम क्लास की शुरुआत करें? अच्छा, कोई दोस्त ना भी हो, कोई दुश्मन हो आपका क्लास में, या कोई जानने वाला हो जिसका चेहरा आपने देखा हो या जिसका नाम पता हो, उसको भी जाके ये क्लास शेयर जरूर कर देना। ठीक है, एक बच्चा बोल रहा था सर मेरा कोई दोस्त नहीं है। चलो हाँ, तो नहीं वन शॉट नहीं है बेटा, डिटेल में चैप्टर पढ़ेंगे क्योंकि अभी वन शॉट का टाइम नहीं है, अभी हमारे पास मतलब काफी समय है, तो वन शॉट की जरूरत नहीं है, हर एक चैप्टर हम पूरा पूरा डिटेल में पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलिए, तो एक बार जल्दी से कमेंट्स में लगा दीजिए आग, करते हैं हम क्लास की शुरुआत। तो अब हमें इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ना है और क्लास ट्वेल्थ का फिजिक्स क्या है ये समझ लेते हैं हम, है ना। क्लास ट्वेल्थ के फिजिक्स जो है वह कैसे कैसे पढ़ना होता है, क्लास ट्वेल्थ के फिजिक्स में क्या-क्या इंपॉर्टेंट सी बात है वो देखते हैं। तो क्लास ट्वेल्थ का फिजिक्स, क्लास ट्वेल्थ के फिजिक्स को हम देखें तो एनसीईआरटी की दो किताबें हैं क्लास ट्वेल्थ में, है ना। तो पहली किताब जो है उसका पहला चैप्टर जो है आज हम पढ़ेंगे विद्युत आवेश और क्षेत्र। दूसरा चैप्टर है विभव और संधारित्र के ऊपर। ये दोनों चैप्टर जो है वो आवेश जब स्थिर रहता है तो उसके गुणों पर चर्चा करते हैं या उससे जुड़ी बातें करते हैं। तीसरा चैप्टर जो रहेगा आपका वो रहेगा इलेक्ट्रिक करंट इलेक्ट्रिसिटी या विद्युत धारा, विद्युत धारा रहेगा तीसरा चैप्टर। चौथा चैप्टर जो रहेगा वह चुंबकत्व पर बातें करेंगे हम चौथे और पांचवें चैप्टर में।
चुंबकत्व पे चर्चा की जाएगी। और छठा चैप्टर जो होगा, है ना, छठा चैप्टर में विद्युत चुंबकीय प्रेरण पे चर्चा करेंगे। सातवां चैप्टर जो होगा उसमें प्रत्यावर्ती धारा पे चर्चा होती है और आठवां चैप्टर जो होता है उसमें ईएम वेव्स पे चर्चा होती है, विद्युत चुंबकीय तरंगों पे चर्चा होती है। तो ये आठ चैप्टर जो है आपके, ये थोड़े थोड़े इंटरकनेक्टेड है। एक चैप्टर समझ में आएगा तो दूसरे चैप्टर में ज्यादा फील आता है। तो आठवां चैप्टर जो है विद्युत चुंबकीय तरंगे या ईएम वेव्स बोल सकते हैं हम इसे, विद्युत चुंबकीय तरंगे या प्रत्यावर्ती धारा, अल्टरनेटिंग करंट। तो यहां पर अभी हम ये दो चैप्टर्स पढ़ना शुरू करेंगे और अभी मैं आपको एक झलक दिखला जा वाला प्रोग्राम दे रहा हूं जिसके थ्रू हम ये बताएंगे आपको कि किस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ना है हमें एक्चुअल में और पूरे क्लास ट्वेल्थ का फिजिक्स कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो क्लास ट्वेल्थ के फिजिक्स की पहली किताब के आठ चैप्टर है। इसके बाद वाली जो किताब है बेटा उसमें जो चैप्टर्स है वो इन चीजों पे निर्भर नहीं करते, मतलब वो आवेश पर निर्भर नहीं करते हैं। वो जो चैप्टर है क्लास ट्वेल्थ की दूसरी किताब में, पहले जो दो चैप्टर है वो किरण प्रकाशिकी और तरंग प्रकाशिकी है। अगले तीन चैप्टर जो होंगे वो मॉडर्न फिजिक्स के होंगे, जिसमें हम परमाणु, नाभिक और उसके अलावा प्रकाश विद्युत प्रभाव पर चर्चा करते हैं। और आखिरी चैप्टर जो होता है वह चैप्टर होगा अर्धचालक। तो वो वाला जो सेकंड किताब है या दूसरी किताब है एनसीईआरटी की क्लास ट्वेल्थ की, वो किताब थोड़ी सी अलग है, उसमें इस किताब से ज्यादा रिलेटेड टॉपिक्स नहीं है। लेकिन ये जो आठ चैप्टर है बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, हर जगह के लिए, मतलब बोर्ड प्लस नीट के लिए। अब जो पहले दो चैप्टर होते हैं इनको मिलाकर हम स्थिर विद्युतिकी बोलते हैं। क्या बोला जाता है इन दोनों को मिलाकर? स्थिर विद्युतिकी बोला जाता है। मतलब कि यहां पर हम उसकी उस बात उन बातों पर चर्चा करते हैं जब आवेश स्थिर हो। अब आवेश, हाँ, न्यूमेरिकल भी करवाएंगे, थ्योरी भी पढ़ाएंगे, डेफिनेशन भी लिखवाएंगे, सब कुछ करवाया जाएगा, ठीक है। तो अब सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि आवेश क्या होता है और आवेश की क्या चक्कर है। तो आवेश क्या होता है, इस चैप्टर का सबसे पहला और क्लास ट्वेल्थ का जो सबसे पहला टॉपिक है वही है विद्युत आवेश या आवेश क्या होता है वो समझना हमें। अब आवेश अगर स्थिर रहता है तो स्थिर विद्युतिकी में चर्चा होगी पहले दो चैप्टर। उसके बाद जब आवेश गति करने लगेगा बेटा तो विद्युत धारा उत्पन्न करवाता है और उसके आसपास चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। तो यह अगले दो चैप्टर या अगले तीन चैप्टर रहेंगे। फिर उसके बाद में उसकी ही उसी में अगर हम चुंबकीय क्षेत्र का परिवर्तन करते हैं तो किसी भी चालक के अंदर आवेश प्रवाहित होने लग जाता है, मतलब धारा उत्पन्न होने लग जाती है। मतलब जो अभी पढ़ेंगे उसका उल्टा विद्युत चुंबकीय प्रेरण और प्रत्यावर्ती धारा और यहां पर ईएम वेव्स, ये सारे चैप्टर या विद्युत चुंबकीय तरंगे, ये सारे चैप्टर्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अब यहां पर हम अगर ध्यान से समझे कि आवेश के बारे में क्या-क्या पता होना चाहिए, तो जब आवेश रेस्ट पे रहता है या स्थिर रहता है तो या विरामावस्था में रहता है तो हम उसकी चर्चा पूरी स्थिर विद्युतिकी में करते हैं। जब आवेश नियत वेग से नियत वेग से गति करता है तो उसकी चर्चा हम विद्युत धारा और चुंबकत्व में करते हैं। और जब आवेश त्वरित गति करता है, त्वरित गति, त्वरित गति मतलब यहां पर इसका वेग कांस्टेंट था या नियत था और त्वरण शून्य था, लेकिन यहां पे इसका त्वरण अशून्य होगा, नियत त्वरण से या त्वरित गति करता है, नियत त्वरण से गति करता है तो वो विद्युत चुंबकीय तरंगे उत्पन्न करता है। तो यह सब कुछ आवेश को लेकर चर्चा रहने वाली है और यह सब कुछ हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, चलिए तो पहली परिभाषा से हम क्लास की शुरुआत करते हैं, जिसमें हमें समझना होगा विद्युत आवेश क्या होता है। आज सबसे पहले हम यही समझेंगे कि विद्युत आवेश क्या होता है, विद्युत आवेश क्या होता है, विद्युत आवेश के गुण क्या-क्या होते हैं। ठीक है, हाँ, very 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 good afternoon बेटा, जो अभी भी ज्वाइन किए हैं कृपया क्लास पे ध्यान दे। हम विद्युत आवेश पर चर्चा शुरू कर रहे हैं। अच्छा, क्या कोई मुझे बता सकता है विद्युत आवेश का क्या फील आता है, विद्युत आवेश होता क्या है? बेटा उम्मीद बैच में रोज तीन बजे लाइव क्लास होती है। अनुज बेटा क्लास में ध्यान दे, जो पढ़ाया जा रहा है उस पर ध्यान दे और जो ऐप में चल रहा है तेरे पेड बैच में उस पर ध्यान दे, है ना। इधर आकर बोलेगा कि भैया वहां पर क्या करेंगे हम, वहां पर कैसे पढ़ेंगे, तो ऑब्वियसली बात है तुम ऐप में नहीं देख रहे हो सारी चीजें, तुम्हें पता ही नहीं चल पा रहा कि तुम्हारे बैच में क्या चल रहा है और तुमने बैच जो लिया हुआ है उसमें रोज तीन बजे क्लास चलती है, पिछले एक महीने से चल रही है। क्या तुम्हें पता था? नहीं पता था। हाँ, सबका कमेंट आ रहा है। चलिए तो जल्दी से बताएंगे, पीडीएफ का मिलेगा वो भी मैं बता दूंगा आपको। अभी पहले यहां पर देखते हैं कि विद्युत आवेश का क्या फील आता है। सबसे पहले आवेश से हम क्या समझते हैं? तो सर आवेश से हम यह समझते हैं कि अब आवेश, अच्छा आवेश सर इलेक्ट्रॉन से होता है कहीं ना कहीं, या प्रोटॉन के पास कहीं ना कहीं आवेश होता है। ठीक है, तो आवेश सर इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन के पास होता है, लेकिन एक्चुअल में आवेश है क्या, है ना, आवेश है क्या? मतलब कि जैसे मैंने तुमसे पूछा, मैंने तुमसे पूछा कि भैया ये बताओ, ये बताओ कि चतुर किसे बोलते हैं, चतुर कौन होता है या बुद्धिमान कौन होता है? तो आपने मुझे बोला कि सर अमन बुद्धिमान है, या चिंटू चतुर है, या मुन्नी सुंदर है, लेकिन तुमने ये नहीं बताया मुझे कि बुद्धिमान होता क्या है या चतुर बोलते किसे। तुमने मुझे एग्जाम्पल दे दिया कि सर ये लड़का बुद्धिमान है या ये लड़का चतुर है या ये कन्या सुंदर है, लेकिन एक्चुअल में होता क्या है? तो वही वैसे ही इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के पास आवेश है, ये दुनिया को पता है, लेकिन आवेश होता क्या, आवेश की परिभाषा क्या है? तो आवेश को हम परिभाषित करते हैं इस तरीके से। कैसे परिभाषित करते हैं?
आवेश किसी भी पदार्थ का वह गुण है जिसके कारण पदार्थ में विद्युत और चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न एवं महसूस किया जा सकता है, है ना। मतलब विद्युत चुंबकीय प्रभाव किसी भी पदार्थ में या तो हम उत्पन्न कर सकते हैं या उन्हें महसूस कर सकते हैं, उसे ही हम क्या बोलते हैं, उसे ही हम बोलते हैं आवेश। ठीक है, मतलब कि अगर मान के चलो हमारे पास कहीं पर किसी वस्तु में आवेश है तो उसके आसपास हम विद्युत प्रभाव को महसूस कर सकते हैं या चुंबकीय प्रभाव को महसूस कर सकते हैं। जैसे, जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल हमने बहुत बार अपने जीवन में जरूर किया होगा। हाँ भाई, क्या तुमने किया कि एक स्केल से, है ना, एक प्लास्टिक के स्केल को जब हम अपने बालों पे घिस लेते हैं और छोटे-छोटे पेपर के टुकड़ों को उसके पास ले जाते हैं तो पेपर के टुकड़े उसकी तरफ आकर्षित हो जाते हैं। या कभी ऐसा जरूर देखा होगा या ऐसा जरूर महसूस किया होगा कि अगर हमारे पास, है ना, जैसे यूजुअली ये सिल्क के कपड़ों में या होता है या वुलन क्लोथ्स में ना, जो गर्म ठंड के दिनों में हम गर्म कपड़े पहनते हैं उनमें भी होता है कि सर हम जब उन्हें बहुत देर तक पहने रखते हैं और उसके बाद जब हम उन्हें टच करते हैं या हम उन्हें उतारने जाते हैं तो ऐसे हल्के से चिंगारी सी निकलती है, है ना, ऐसा लगता है कि स्पार्क आ गया, टुरुंग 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 करके स्पार्क आता है, है ना। तो वो क्या है एक्चुअल में, वो क्या है एक्चुअल में, है ना, यह एक्चुअल में हमें प्रदर्शित करता है कि वह वस्तु आवेशित हो चुकी है, उसके पास आवेश आ चुका था। ठीक है, तो वो आवेश होता क्या है जिसके कारण हम विद्युत और चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न कर सकते हैं या महसूस कर सकते हैं। ठीक है, तो ये वही वाली बात है कि अगर हम स्केल को अगर हमारे सूखे बालों पे घिस रहे तो आवेशित हो जाता है, तो जिसके कारण वो पेपर के टुकड़े उसकी तरफ आकर्षित होता है। तो यह हमने विद्युत प्रभाव को महसूस किया। इसी प्रकार से अगर हम एक धारावाही चालक के आसपास अगर हम चुंबक को ले जाए तो वो चुंबक जो है विक्षेपित हो जाएगा, डिफ्लेक्शन आएगा उसमें। क्यों आएगा डिफ्लेक्शन? क्योंकि एक्चुअल में वह उस धारावाही चालक के आसपास चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है, जिसकी वजह से वो चुंबक विक्षेपित हो जाता है। या इसके अलावा हमने कुछ ऐसे चुंबक के बारे में भी सुना होगा जो विद्युत चुंबक कहलाते हैं, है ना। जैसे जब उसमें धारा जाती है तभी वह वह चुंबक के भांति व्यवहार करते हैं, वरना वो चुंबक के भांति व्यवहार नहीं करते। वो क्या है? धारा के कारण चुंबकीय प्रभाव। ठीक है, तो वहां पर धारा भी क्या है? आवेश का प्रभाव। तो आवेश के कारण एक्चुअल में विद्युत और चुंबकीय प्रभाव हम उत्पन्न कर सकते हैं या महसूस कर सकते हैं। ठीक है, तो यह आवेश कहलाता है। किसी भी वस्तु में इलेक्ट्रॉन की अधिकता या कमी होना आवेश को प्रदर्शित करती है ना। किसी भी किसी भी वस्तु में जब इलेक्ट्रॉन अधिक होते हैं या या इलेक्ट्रॉन की कमी आ जाती है तो वहां पर क्या होता है, वहां पर हम बोलते हैं कि हमारे पास आवेश है, है ना। तो एक्चुअल में इलेक्ट्रॉन के कारण ही आवेश होता है। अब इलेक्ट्रॉन के कारण ही आवेश क्यों हो रहा है, इसको समझने के लिए हमें थोड़ा सा परमाणु समझना होगा। अच्छा बताओ भाई, परमाणु के बीचों बीच क्या होता है? बताएंगे। परमाणु के बीचों बीच क्या होता है?
परमाणु के बीचों बीच क्या होता है? परमाणु के बीचों बीच नाभिक होता है, बिल्कुल सही बात है ना। तो यहां पर इसके बीचों बीच क्या होता है? नाभिक। अब नाभिक के अंदर क्या होते हैं? नाभिक के अंदर सर है ना, यहां पर हम बोल सकते हैं ये रहा नाभिक। तो नाभिक के अंदर हमारे पास दो प्रकार के कण उपस्थित होते हैं, मत इनको क्या बोलते हैं? इन्हें बोलते हैं सर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। क्या बोलते हैं? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। और इसके आसपास इलेक्ट्रॉन भ्रमण करते रहते हैं, इलेक्ट्रॉन घूमते रहते हैं, ठीक है। अच्छा सर, तो यहां पर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन जो है इनमें से किसके पास आवेश होता है? तो सर यहां हमने केमिस्ट्री में पढ़ा होता है कि न्यूट्रॉन जो होता है ना, एक बार मैं आपको लिखकर भी बता देता हूं, ये रिवीजन भी हो जाएगा और ये इंपॉर्टेंट सा डाटा है, ये आप याद भी रख सकते हो, है ना। हमारे पास नाभिक के अंदर क्या क्या होता है? नाभिक के अंदर सर हमारे पास न्यूट्रॉन होता है, प्रोटॉन होता है और, और नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन भ्रमण करते रहते हैं, परमाणु की संरचना करवाते हैं। तो अब अगर हम समझे तो इन पर आवेश क्या क्या होता है, आवेश और इनका द्रव्यमान भी हाथ के साथ लिख ही लेते जब आवेश लिख रहे तो। तो न्यूट्रॉन का आवेश क्या होता है? हाँ भाई बताएंगे, न्यूट्रॉन का आवेश क्या होता है? न्यूट्रॉन का आवेश क्या होता है? हाँ, न्यूट्रॉन के पास कोई आवेश नहीं होता है, या हम ऐसा बोल सकते हैं उसे परिमाणीय आवेश शून्य होता है। तो इसका आवेश शून्य होता है। अच्छा, क्या किसी को न्यूट्रॉन का द्रव्यमान पता है? क्या किसी को न्यूट्रॉन का द्रव्यमान पता है? न्यूट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है? उदासीन होता है, बिल्कुल शून्य, या हम इसे उदासीन भी लिख सकते हैं, उदासीन, ठीक है, वेरी गुड। अब बताएंगे क्या किसी को पता है न्यूट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है? न्यूट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है? हाँ बताओ बताओ बताओ, न्यूट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है? हाँ, 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन, बहुत ही बढ़िया, 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन केजी। इसी प्रकार से अगर हम प्रोटॉन की, बेटा वो आवेश होता है 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, है ना। अगर इसी प्रकार से हम आवेश की बात करें प्रोटॉन के लिए, तो प्रोटॉन कैसा आवेशित होता है, धनावेशित या ऋणावेशित? कैसा होता है प्रोटॉन, बताएंगे भैया। प्रोटॉन कैसा होता है, धनावेशित होता है या ऋणावेशित होता है? तो सर जो प्रोटॉन होता है वह धनावेशित होता है या पॉजिटिव आवेशित होता है, और इस पे आवेश होता है 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन कूलम। कूलम क्या होता है उसको भी हम पढ़ेंगे, फील करेंगे, लेकिन अभी के लिए बस हम याद रख सकते हैं ये एक मात्रक होता है आवेश का। दूसरी बात, हाँ भाई, इसका द्रव्यमान होता है कोई? क्या कोई तकलीफ करेगा द्रव्यमान बताने की?
प्रोटॉन का द्रव्यमान, तो सर प्रोटॉन का द्रव्यमान और न्यूट्रॉन का द्रव्यमान लगभग सेम होता है। वैसे न्यूट्रॉन हल्का सा भारी होता है, लेकिन हम अभी के लिए लगभग सेम लिख सकते हैं। इसी प्रकार से इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन क्या होता है सर? इलेक्ट्रॉन, तो सर इलेक्ट्रॉन का आवेश जो होता है वो minus one point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन कूलम होता है। मतलब इलेक्ट्रॉन जो है वो ऋणावेशित होता है। कैसा होता है इलेक्ट्रॉन? ऋणावेशित होता है। ठीक है मामला, ओके सर, बहुत बढ़िया, बहुत मजा आया। तो अब द्रव्यमान, द्रव्यमान की अगर हम चर्चा करें तो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है? इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है? रागनी कुशवाहा बेटा आप पूरे लेक्चर्स देखिए, कंप्लीट क्लासेस देखिए, तो आपको सब कुछ समझ में आएगा। और ऑब्वियस सी बात है, सब कुछ पढ़ोगे तो आपका नीट और बोर्ड का एग्जाम भी क्लियर होगा अच्छे नंबरों से। हाँ, तो यहां पर इलेक्ट्रॉन, हाँ बहुत बढ़िया, nine point one into ten की power minus thirty one, Gautam Kumar, excellent बेटा। तो यहां पर यह होगा नाइन पॉइंट वन इंटू टेन की power minus thirty one kilo, minus thirty one kilo, ये क्या होगा? इलेक्ट्रॉन का, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान होगा। तो हमारे पास अब सबके द्रव्यमान और आवेश हमने एक बार लिख लिया ताकि बस रिवाइज कर दे। बाकी अब हमें इसमें काम की बातें क्या क्या है, काम की बातों पे आते थोड़ी थोड़ी कि भैया अब ये बताओ कि अगर मेरे को इस इलेक्ट्रॉन को, ये सॉरी, ये मतलब मान के चलिए परमाणु जो एटम है इसको मुझे आवेशित करना है, तो मैं इसे आवेशित कैसे कर सकता हूं? क्या मैं इसके नाभिक के अंदर से, क्या हमें इसके नाभिक के अंदर से प्रोटॉन निकाल सकता हूं, हां या ना? क्या मैं इसमें से प्रोटॉन निकाल सकता हूं? क्या मैं इसे प्रोटॉन दे सकता हूं? सर नाभिक के अंदर से प्रोटॉन निकालना और देना बहुत मुश्किल कार्य है। क्यों? क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि देखो क्या है, प्रोटॉन नाभिक के अंदर है, उसमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के बीच में प्रबल नाभिकीय बल लग रहा है, जो इस दुनिया का सबसे सबसे ज्यादा बलशाली है, सबसे ज्यादा सबसे अधिकतम बल जो लगता है वो, वो हमारे पास प्रबल नाभिकीय बल होता है, सबसे बलशाली सबसे प्रबल बल है ये। तो यहां पर इसको निकालना या इनको छेड़ना बहुत मुश्किल है, लेकिन इलेक्ट्रॉन को बहुत आसानी से छेड़ा जा सकता है, है ना। इलेक्ट्रॉन को हम बहुत प्यार से पुचकार कर आजा बोलेंगे तो आ जाएगा, हम उसे देंगे तो वो चले जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान करना बहुत आसान है, लेकिन न्यूट्रॉन प्रोटॉन का आदान प्रदान करना बहुत मुश्किल है। इसीलिए पूरा केमिस्ट्री जो आप पढ़ते हो इसी चीज पे आधारित होता है कि, कि किसी परमाणु से इलेक्ट्रॉन जा रहे, इलेक्ट्रॉन आ रहे, बॉन्ड बन रहा है, वो सब कुछ इलेक्ट्रॉन की वजह से ही होता है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन को पुचकारना है ना, इलेक्ट्रॉन को निकालना, इलेक्ट्रॉन को देना बहुत आसान होता है। इलेक्ट्रॉन छुटकू सा नादान सा बच्चा है जिसे एक लॉलीपॉप दिखा दो तो तुरंत बाहर आ जाता है, ठीक है, या उसे बोल दो आ जा बेटा चॉकलेट मिलेगी, डेयरी मिल्क मिलेगी, तो तुरंत कूद कर आपके पास आ जाएगा। ठीक है, तो यह इलेक्ट्रॉन ऐसा ही होता है, या ये इलेक्ट्रॉन जो है वो तुम्हारी भांति ही व्यवहार करता है। सर कैसे, हमारे जैसे क्या ऐसा हो गया इलेक्ट्रॉन? मान के चलो कि तुम एक परमाणु के अंदर बैठे थे या तुम अपने घर के अंदर बैठ के पढ़ाई कर रहे थे, पढ़ते पढ़ते तुम्हारे मन में ख्याल आया कि मैं थोड़ा सा इंस्टाग्राम चला लूं, थोड़ा सा मैं यूट्यूब चला लूं, थोड़ा सा मैं फेसबुक चला लूं, या ख्याल आते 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 तुमने सोचा कि मैं कहीं बाहर घूम कर आ जाऊं, या तुम्हें किसी ने आवाज लगा दी, तो क्या है ये तुम ही हो, ये इलेक्ट्रॉन तुम ही हो। तुम्हें जरा सा कोई पुचकारेगा और तुम तुरंत भाग जाओगे, है ना। तुम्हें जरा सा कोई पुचकारेगा और तुम तुरंत भाग जाओगे। तुम्हें कोई थोड़ा सा बोलेगा आजा बेटा आजा आजा आजा, और तुम चलो ओके, किताबें बंद, पढ़ाई बंद, निकल लिए, है ना। या कुछ कुछ लोग तो और खतरनाक होते हैं, कुछ कुछ लोग तो और भी ज्यादा खतरनाक होते हैं। कैसे? वो ये इलेक्ट्रॉन के भी नेक्स्ट लेवल पे चले जाते हैं, ये प्रो लेवल हो जाते हैं बिल्कुल ही। सब प्रो लेवल कैसे हो जाते हैं? वो घूमते वहीं रहेंगे किताबों के आसपास, लेकिन दिमाग में और कहीं चले जाएंगे, है ना, ख्यालों में और कहीं पहुंच जाएंगे। यार उसने कल मेरी बेइज्जती कर दी थी सबके सामने, ऐसे कैसे कर दिया इसने, मुझे कल जाकर अगली, अगले दिन जाकर उससे बदला लेना है। तो यह, यह, यह सब कुछ इलेक्ट्रॉन के गुण हैं। तुरंत अंदर बाहर हो जाता है, कहीं पर भाग जाएगा, कहीं से भी आ जाएगा। तो इसलिए इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान करना ज्यादा आसान होता है। अच्छा सर, तो इलेक्ट्रॉन हम दे सकते हैं, हम इलेक्ट्रॉन ले सकते हैं। तो अगर हम किसी भी वस्तु पर से, क्या इतनी बातें क्लियर है? क्या इतनी बातें क्लियर है? चलिए, तो अब हम इलेक्ट्रॉन को आसानी से ले आए या दे दे तो उससे क्या होता है? अगर मान के चलो मेरे पास कोई एक वस्तु है, एक वस्तु है, ये एक वस्तु है, तो अभी मैंने बोला कि इस, यह उदासीन है, यह उदासीन है, तो मतलब ये परमाणु नहीं है, ये कोई वस्तु है ना, जैसे स्केल हो गया, कंघी हो गई, या कोई भी वस्तु है। अब यहां पर अगर यह एक उदासीन वस्तु है तो इसके पास अभी बताओ इलेक्ट्रॉन है या नहीं, प्रोटॉन है या नहीं। बस इतना पूछना सबसे पहली बात कि इसके पास इलेक्ट्रॉन है या नहीं, प्रोटॉन है या नहीं। अरे बेटा द्रव्यमान नेगेटिव कभी नहीं हो सकता। एक बच्चा बोल रहा प्रोटॉन का आवेश पॉजिटिव, द्रव्यमान नेगेटिव, नेगेटिव द्रव्यमान संभव नहीं है इस दुनिया में।
हाँ बताइए भैया क्या होगा? यहां पर पॉजिटिव है, सॉरी यहां पर इसके पास पॉजिटिव आवेश मतलब प्रोटॉन है या नहीं, इलेक्ट्रॉन है या नहीं। तो अगर हम केमिस्ट्री की भाषा में समझे, और केमिस्ट्री में हमने बहुत बार बातें देखी होती है कि सर अगर एक एक परमाणु जो है वो न्यूट्रल है, उदासीन है, तो क्या उसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है? नहीं रे पगले, उसके पास इलेक्ट्रॉन है। क्या उसके पास प्रोटॉन नहीं है? उसके पास प्रोटॉन भी है, उसके पास प्रोटॉन भी है। मतलब अभी फिर सर उदासीन क्यों है? क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या बराबर है। इसके पास इलेक्ट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या बराबर है, तो नेट आवेश शून्य होगा। तो मैं इसमें बोल रहा हूं कि अगर तुझसे ऐसा पूछा जाए कि इसके पास आवेश है, ऐसा पूछे वस्तु के पास आवेश है, तो यह सही बात है या गलत है? यह सही बात है, हाँ सर इसके पास आवेश है, लेकिन वस्तु के पास कुल आवेश, कुल आवेश शून्य है। हाँ सर ये बात भी सही है, है ना। तो अगर मैं बोल रहा हूं कि वस्तु के पास आवेश है, हाँ वस्तु के पास आवेश है, लेकिन ऐसा है आवेश कि सब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या बराबर है, तो कुल आवेश शून्य है उसमें। कुल आवेश क्या है? शून्य है। हम आवेश को Q से चिन्हित करेंगे, हम आवेश को किससे चिन्हित करेंगे? Q से। तो Q net जो होगा हम लिख सकते हैं सर इसमें Q net जो होगा, Qn मतलब टोटल आवेश जो है वह शून्य है। अच्छा अब मान के चलो कि तुमने इलेक्ट्रॉन को पुचकारा, तुमने दी उसे एक डेयरी मिल्क की लालच, और तुमने इस वस्तु में से इलेक्ट्रॉन निकाल लिए, इलेक्ट्रॉन निकाल लिए तो इलेक्ट्रॉन कम हो जाएंगे प्रोटॉन से। देखो इलेक्ट्रॉन की संख्या कम है प्रोटॉन की संख्या से, है ना। तो यहां पर क्या होगा, तुमने बोला आजा बेटा आजा आजा, है ना, और वो तुरंत तुम्हारे पास आ गया एक डेयरी मिल्क या एक लॉलीपॉप की लालच के चक्कर में। तो वह अगर इलेक्ट्रॉन तुम्हारे पास आ गया तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है सर कि इलेक्ट्रॉन की संख्या कम हो गई प्रोटॉन की संख्या से, तो प्रोटॉन की संख्या ज्यादा है, प्रोटॉन की संख्या ज्यादा है तो इसका मतलब क्या हुआ, यह कैसा हो गया, पॉजिटिव कुल आवेश क्या हो गया, है ना, कुल आवेश क्या हो गया, पॉजिटिव या नेगेटिव, पॉजिटिव या नेगेटिव। देखो एक इलेक्ट्रॉन हमारे बीच में भी घूम रहा है, यहां पर आवारा इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, है ना, क्या नाम है इसका, क्यूट बॉय, बहुत बढ़िया बेटा, है ना। इसे कोई नहीं पुचकार रहा तो भी ये भाग भाग के जा रहा है इधर उधर ना। तो ये, ये ऐसा आदमी है, ये एक ऐसा इलेक्ट्रॉन है जिसकी मोह माया छूट चुकी है, उसको किसी परमाणु के पास रहना ही नहीं है, है ना। वो अपने आप ही भाग रहा है, किसी ने बुलाया नहीं तो भी भाग रहा है। चलो हाँ भाई, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या कम हो गई प्रोटॉन से, तो क्या होगा यहां पर? तो सर यहां पर यह पॉजिटिव आवेश ज्यादा हो गया नेगेटिव आवेश से, मतलब हम इसे बोलेंगे यह धनावेशित हो चुकी है। कैसी हो गई है ये? यह वस्तु धनावेशित, कैसी है? धनावेशित, क्योंकि प्रोटॉन की संख्या ज्यादा है इलेक्ट्रॉन से। अच्छा, अगर इसी प्रकार से अगर हमने यहां पर उल्टा किया होता, अच्छा ये कब होगा, ये कब होगा? जब इससे इलेक्ट्रॉन, इससे इलेक्ट्रॉन निकाल लिए गए। अगर इसे इलेक्ट्रॉन दे दे हम, अगर हम इसे इलेक्ट्रॉन दे दे तो इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा हो जाएगी प्रोटॉन से, मतलब क्या हो गया सर, ये नेट नेगेटिव हो गया है, नेगेटिव हो गया है, मतलब हम इसे क्या बोलेंगे बताओ भाई, क्या बोलते हैं इसे? इसे बोलते हैं ऋणावेशित हो चुकी है ये वस्तु। क्या हो चुकी है ये वस्तु? ऋणावेशित हो चुकी है ये वस्तु। क्लियर है मामला? तो धनावेशित, ऋणावेशित क्या सभी को समझ में आता है, और क्या उदासीन भी सभी को समझ में आता है। तो ये बिल्कुल बेसिक सी बातें थी जो हमें पता होना चाहिए। उदासीन क्या होता है, ऋणावेशित क्या होता है, और धनावेशित, धनावेशित क्या होता है, ऋणावेशित वस्तु किसे बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन की कमी, इलेक्ट्रॉन की अधिकता वगैरह सब कुछ। अच्छा, एक बार यहां चलो, अगर चाहो तो यहां पे लिख भी देता हूं मैं, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में कभी कभी लिखना पड़ जाता है। यहां पे लिख लो नीचे, इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई है इसमें, और इसमें इलेक्ट्रॉन की अधिकता हो गई है। चलो ओके सर, तो अब ये सब तो हमने पढ़ लिया। अब इसके अलावा क्या पढ़े अब हम देखो, तो अब हमने आवेश के बारे में सब कुछ जब पढ़ रहे थे तो इसमें एक और छुटकू सी बात आ रही थी, सी। सी मतलब कूलाम। तो कूलाम क्या होता है, कूलाम क्या होता है इसको हम समझते हैं। तो सभी SP Sir के सभी चीते अगली हेडिंग डालेंगे अपनी कॉपी में। हाँ भाई, जल्दी से एक अगली हेडिंग डालो कॉपी में, आवेश का मात्रक, आवेश का मात्रक। चल यहां तक क्या सभी चीतों को बढ़िया तरीके से समझ में आया? जल्दी से एक बार कमेंट्स में लगा देंगे आग। क्या सभी चीतों को यहां तक की बातें चमकती है बहुत जोरों से? बहुत आसान सी बात थी, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए।
चलो तो अब हम अगले हेडिंग पर जाते हैं जिसका नाम है आवेश का मात्रक। तो आवेश का मात्रक क्या होता है यह समझते हैं। तो आवेश का मात्रक क्या होगा? हाँ, अच्छा सर, तो आवेश का जो एसआई मात्रक होता है, अब एसआई मात्रक मतलब क्या होता है सर? एसआई मात्रक, एसआई मतलब मात्रक मतलब स्टैंडर्ड मात्रक है ना, मतलब वो मात्रक, वो मात्रक जो इसमें हर एक फॉर्मूले में जब हम वैल्यूज रखेंगे तो इसी मात्रक का उपयोग करना होगा हमें। कौन सा मात्रक होगा? एसआई मात्रक होगा, या यह हम इसे इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स में डिफाइन करते हैं। जैसे लंबाई के लिए मीटर बोलते हैं, द्रव्यमान के लिए किलोग्राम बोलते हैं, समय के लिए सेकंड बोलते हैं, तापमान के लिए केल्विन बोलते हैं। तो वैसे ही, वैसे ही यहां पर हम आवेश के लिए बोलेंगे कूलाम। क्या बोलेंगे? कूलाम, या इसे हम इंग्लिश में कूलाम लिख सकते हैं और इसे चिन्हित करते हैं हम सी से, ठीक है। तो यह इसका एक ऐसा ही मात्रक होता है कूलाम। अब इसके अलावा, इसके अलावा कूलाम में और भी क्या इंपॉर्टेंट सी बातें होती है। कूलाम के अलावा हमारे पास और भी इसके मात्रक होते हैं। एक कूलाम क्या होता है वो भी हम समझते हैं, लेकिन इसमें एक छोटू सी बात मैं पहले आपको पूछना चाहता हूं कि कितनों को पता है कि यदि मैं यहां पर लिखूं वन एम सी तो ये क्या लिखा हुआ है, कोई बता सकता है क्या? मैं यहां पे लिखूं वन म्यू सी, मैं यहां पे लिखूं वन एन सी, क्या कोई बता सकता है ये तीनों बातें क्या लिखी हुई है? M C, mu C, N C, ये सी सी क्या है, क्या है भैया, कोई बता सकता है कि वन एम सी, एम सी मतलब होता है मिली कूलम, मिली कूलम है ना, मिली कूलम, मेगा नहीं बेटा, मिली कूलम। मिली क्या मिली, जब भी मिली आए मतलब दस की घात माइनस तीन कूलाम के बराबर होता है वो। किसके बराबर होगा? दस की घात माइनस तीन कूलाम के बराबर होगा। इसी प्रकार से वन माइक्रो, माइक्रो मतलब क्या होता है? यह है माइक्रो कूलम। अच्छा एक बार लिख लो भले सी चाहो तो, ये क्या लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है मिली कूलाम, मिली कूलाम, और मिली कूलाम जो होता है वो दस की घात माइनस तीन कूलाम के बराबर होता है। इसी प्रकार से ये लिखा हुआ है बेटा माइक्रोकूलाम, क्या लिखा हुआ है? माइक्रोकूलाम, और ये होता है दस की घात माइनस छह कूलाम के बराबर। इसी प्रकार से ये लिखा हुआ है नैनो कूलाम, दस की घात माइनस नौ कूलाम के बराबर एक नैनो कूलाम होता है। तो यह सबको पता होना चाहिए कि अगर एक ऐसा ही मात्रक है, उस ऐसा ही मात्रक के आगे अगर हम हम मिली, माइक्रो, नैनो जैसी चीजें लगा देते हैं तो वो क्या बन जाता है। कितनों को यह ऑलरेडी पता था कि सर मिली, माइक्रो और नैनो क्या होता है? कितनों को पता था? ईमानदारी से दिल पे हाथ रखकर बताना है कि हाँ सर हमें पता था। ईमानदारी से बताना है, कोई बेईमानी नहीं करनी है इसमें। कितनों को यह ऑलरेडी पता था कि मिली, माइक्रो, नैनो क्या होते हैं? अच्छा, वेरी गुड, काफी सारे बच्चों को पता था। अब आगे बढ़ते हैं हम। ये जो मात्रक हुआ एक कूलाम, तो एक कूलाम होता क्या है? एक कूलाम होता क्या है? तो एक्चुअल में एक कूलाम जो होता है, है ना, एक कूलाम जो होता है, एक कूलाम को से परिभाषित कैसे करते हैं? तो एक कूलाम की जो असली परिभाषा है वो हम धारा में परिभाषित करते हैं, है ना, धारा के, धारा से लेकर परिभाषित करते हैं उसे ना। यह आपने क्लास टेंथ में विद्युत धारा पढ़ा होता है तो आपको ये थोड़ा बहुत तो समझ में आ जाएगा कि मान के चलो मेरे पास एक तार है, एक तार है, यदि इस तार में से एक एम्पियर धारा एक सेकंड में प्रवाहित होती है तो जो आवेश प्रवाहित होगा इस तार के अनुप्रस्थ क्षेत्रफल से वह एक कूलम आवेश के बराबर होगा, है ना। एक कूलम आवेश को कैसे परिभाषित करते हैं, यह कैसे परिभाषित होता है फिर से देखेंगे। धारा बराबर होता है आवेश बटे में समय, है ना। आवेश की प्रवाह दर धारा विद्युत धारा कहलाती है। यह क्लास टेंथ में भी पढ़ा होता है, नहीं पढ़ा कोई बात नहीं, अगला चैप्टर हम इसके बाद में पढ़ेंगे भी। तो यहां पर अगर हम आवेश लिखना चाहें तो इसे लिख सकते हैं धारा इंटू समय, धारा इंटू समय। तो हम बोलेंगे कि एक कूलम आवेश कब होगा या एक कूलम, एक कूलाम आवेश किसे बोलेंगे? तो एक कूलाम आवेश किसे बोलेंगे? एक बार परिभाषा चाहो तो लिख लो। एक कूलाम आवेश किसे बोलेंगे? एक कूलम आवेश किसे बोलेंगे? तो जब एक तार से, मैं यहां पर लिखूंगा नहीं, मैं बोल रहा हूं, आप लोग लिख लो। यदि किसी तार से, यदि किसी तार से, सभी लिखेंगे कॉपी में, यदि किसी तार से, यदि किसी तार से एक सेकंड में, एक सेकंड में एक एम्पियर धारा, एक एम्पियर धारा प्रवाहित होती है, प्रवाहित होती है, तब, तब, तब उस तार के अनुप्रस्थ क्षेत्रफल से एक कूलम आवेश प्रवाहित होगा। तब उस, ऐसा लिख लो, तब उस तार के अनुप्रस्थ क्षेत्रफल से प्रवाहित आवेश एक कूलम होगा।
ठीक है, मतलब कुल मिलाकर बस इतना लिखना है कि एक एम्पियर धारा जब एक सेकंड में गुजरेगी तो एक कूलम आवेश जाएगा उस, उस तार के अनुप्रस्थ क्षेत्रफल से। अच्छा, अब इसके अलावा इसके अन्य मात्रक क्या होते हैं? अन्य मात्रक, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है भैया। अन्य मात्रक क्या होंगे इसके, इसके अलावा और क्या-क्या मात्रक हो सकते हैं इसमें, है ना, यह समझता है हम। तो सर इसके अलावा भी कोई मात्रक पॉसिबल है? हाँ, ये ऐसा ही मात्रक था। इसके अलावा इसके सीजीएस मात्रक वगैरह भी संभव है। तो इसका छोटा मात्रक क्या होता है? सर छोटा तो आपने ये बता दिया, हाँ ये तो मैंने मिली माइक्रो नैनो में बताया, लेकिन इसके अलावा इसका स्टैंडर्ड सीजीएस मात्रक क्या होता है? तो वह होता है एक ईएसयू। क्या होता है? सीजीएस मात्रक। सीजीएस मात्रक मतलब छोटा मात्रक, जैसे किलोग्राम का छोटा ग्राम होता है, मीटर का छोटा सेंटीमीटर होता है, तो वैसे ही आवेश का छोटा मात्रक जो होता है उसे हम सीजीएस मात्रक बोलेंगे। और यह सीजीएस मात्रक होता है एक ईएसयू, ईएस, ईएसयू, इसे बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट, इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट। इसे ईएमयू भी किया कहा जा सकता है, और इसे, और इसे, इसी को या एक फ्रैंकलिन भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? एक फ्रैंकलिन भी कह सकते हैं, ईएसयू भी बोल सकते हैं, फ्रैंकलिन भी बोल सकते हैं, या इसी का नाम तीसरा जो होता है वो होता है स्टेट कूलाम। क्या होता है? State coulomb. तो इसी के तीन नाम होते हैं, ईएसयू, फ्रैंकलिन और स्टेट कूलाम। अब ये सर होता किसके बराबर है? होता किसके बराबर है? फ्रैंकलिन क्या बेटा, इसी का नाम है दूसरा, ईएसयू इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट को ही नाम फ्रैंकलिन होता है और उसे स्टेट कूलाम भी नाम देते हैं। अब ये किस, कितने के बराबर होता है, मतलब कितने कूलम आवेश में या कितने स्टेट कूलम आवेश में एक कूलम बन जाएगा। तो ये छोटा मात्रक है, तो एक्चुअल में यहां पर हमारे पास थ्री इंटू टेन की पावर नाइन, तीन गुणा दस की घात नौ ईएसयू मिलकर एक कूलाम बनाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सा कन्वर्जन, क्या थ्री इंटू टेन की पावर नाइन ईएसयू मिलकर एक कूलाम बनाते हैं। देखो यहां पर ये मात्रक छोटा है तो उसके आगे नंबर बड़ा आना चाहिए, तो थ्री इंटू टेन की पावर नाइन ईएसयू बराबर एक कूलाम होता है। ठीक है, अगर आप चाहो तो इसका उल्टा भी पता कर सकते हो, क्या कि सर एक ईएसयू कितने कूलम के बराबर होता है? एक ईएसयू बराबर होगा, इसे नीचे ले जाओ तो जाओ एक बटा तीन गुणा दस की घात नौ, दस की घात नौ कूलाम के बराबर। या आप चाहो तो इसे लिख सकते हो थ्री पॉइंट थ्री इंटू टेन के पावर माइनस टेन कूलाम के बराबर। थ्री पॉइंट थ्री इंटू टेन के पावर माइनस टेन कूलाम के बराबर होता है। कौन कौन बराबर होता है? एक ईएसयू। एक ईएसयू बराबर होता है थ्री पॉइंट थ्री इंटू टेन के पावर माइनस माइनस टेन कूलाम के बराबर।
क्लियर है कहानी? तो ये क्या क्या माजरा था इसका? सीजीएस मात्रक का माजरा था कि ये इसका छोटा मात्रक क्या होता है, कितना होता है। अब हम इसमें आगे बढ़ेंगे और इसके एक और मात्रक की तरफ बढ़ना है हमें, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरी बात है ना, दो बहुत इंपॉर्टेंट है, और दूसरी बात वह इससे बड़ा है, मतलब कूलाम से भी बड़ा मात्रक है, क्योंकि यह, यह बोर्ड एग्जाम्स में बहुत बार पूछे जाने वाली चीज है। ठीक है, तो इसका बड़ा मात्रक लिखेंगे हम, इसमें एक और बड़ा मात्रक लिखेंगे, एक और बड़ा मात्रक लिखेंगे हम इसमें, अन्य मात्रक में ही एक बड़ा मात्रक लिखेंगे हम। तो सर इसका बड़ा मात्रक क्या होता है? इसका बड़े मात्रक का नाम होता है, है ना, यहां पर फ्रैंकलिन था, यहां फराडे नाम है, फराडे। ये बहुत बड़ा मात्रक होता है। सर कितना बड़ा मात्रक होता है? एक, एक, एक फराडे में nine six four nine eight या लगभगाते हुए nine six five double zero coulomb लिखा जा सकता है, है ना। देखो एक्चुअल में एक कूलाम ही बहुत बड़ी चीज होती है, और रहा सहा एक फराडे, तो एक फराडे तो बहुत बड़ा आवेश हो गया, nine six sorry nine six five double zero coulomb के बराबर। एग्जैक्ट वैल्यू जो है वो तो है nine six four nine eight coulomb, लेकिन लगभग आते हुए हम इतना बड़ा है तो उसमें है ना नाइन्टी सिक्स थाउजेंड, उसमें एक दो रुपए कम ज्यादा भी हो जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो उसे हम nine six five double zero coulomb लिख देते हैं। ठीक है, तो यहां पर यह कुछ इंपॉर्टेंट सी बातें, इसका बड़ा मात्रक है और इसका छोटा मात्रक जो हमें पता होना चाहिए। इसके अलावा हम एक और चर्चा करेंगे जिसे हम कहते हैं, वैसे इसके और भी मात्रक वगैरह हम बता सकते हैं, लेकिन यही यूजुअली हर जगह पूछे जाते हैं। एक और इंपॉर्टेंट सी बात, एक और अगली इंपॉर्टेंट सी बात, इसकी विमा क्या होगी? विमा, हाँ भाई, आवेश की विमा क्या होगी, कोई बता सकता है? आवेश की विमा, आवेश की विमा क्या होगी? आवेश की विमा क्या होगी? आवेश की विमा A T A T A T सबसे पहले बताया गौतम कुमार ने, वेरी गुड बेटा। I T, hmm, Amit, Sajid Siddiqui, Navi, Udit, very good.
क्यूट बॉय बेटा ना, हरकतें तो ऐसी कर ताकि तू वाकई में क्यूट लगे। क्या पूछ रहे तो किसी और को हाय हेलो कर रहा है। बेटा वो लड़की नहीं लड़का है, क्यों अपना टाइम बर्बाद कर रहा है। पर देखो क्या होता है, अभी अभी है ना मजा आता है, है ना। ये क्यूट बॉय पिछले साल भी पढ़ रहा था मुझसे, है ना, क्योंकि पिछले साल इसने मस्ती मारी पूरे टाइम, फिर उसके बाद में आखिरी आखिरी में आके इसने वन शॉट अटेंड करे, है ना। ऐसे बहुत सारे क्यूट बॉय होते हैं, उनकी कहानी मैं तुम्हें सुनाता हूँ क्या करते हैं जिंदगी में। पहले स्टार्टिंग में मस्ती मारेंगे, है ना, कुछ नाम दिख जाएगा उसको हाय हेलो बोलेंगे, लेकिन फिर उसके बाद में उनको तो ये भी नहीं पता ये लड़की है या लड़का है, फिर भी चलो ठीक है हाय हेलो बोल दिया। फिर यह करते करते दो तीन महीने निकल जाते हैं। फिर आखिरी आखिरी तक पहुंचते पहुंचते इनको लगता है यार अब हम वन शॉट देख लेंगे। फिर वन शॉट देख के पता चलता है कि यार हमें ना स्टार्टिंग से ध्यान देना चाहिए था। फिर लगता है कि यार स्टार्टिंग से तो कुछ पढ़ा नहीं है, वन शॉट से तो ज्यादा कुछ होने वाला है नहीं। तो अपने मन को दिलासा देने के लिए वन शॉट वगैरह देख लेते हैं और ऐसा लगता है अरे चलो ठीक है, हाँ हाँ कुछ तो समझ में आ गया। फिर एग्जाम होती है, नंबर आते नहीं है। फिर अगले साल फिर से सोचते हैं कि इस साल हम बढ़िया से पढ़ेंगे, इस साल अब बढ़िया से पढ़ेंगे। फिर अगले बार, अगली बार फिर से वही करना शुरू करते कि अभी तो बहुत टाइम है, पढ़ लेंगे आराम से। फिर वो टाइम निकल जाता है और इस चक्रव्यूह में फंस जाते हैं और गोल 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 घूमते ही जाते हैं, घूमते ही जाते हैं, घूमते ही जाते हैं। तो इसका है ना, हाँ, और इस प्रकार इनकी आत्मा को कभी शांति नहीं मिल पाती, शांति नहीं मिलेगी बेटा। एक बच्चा बोल रहा है कि इनकी आत्मा को शांति मिल जाएगी, नहीं, इससे शांति नहीं मिलेगी। अब गोल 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 इसी मोह माया में फंसकर रह जाते हैं और उलझ कर रह जाते हैं। तो इसका हल क्या है? पहले दिन से जब पढ़ाया जा रहा है, डिटेल में पढ़ाया जा रहा है, तो उसको ध्यान से देखो और पढ़ो। या फिर इसके बाद, इसके अलावा मेरे पास इसका एक बहुत रामबाण हल है, बताओ, एक बहुत ही रामबाण हल है। एक क्लिक करूंगा, चैनल से ब्लॉक कर दूंगा, मामला ही खत्म, है ना। देखो ये दो चीज है ना कि उस चक्रव्यूह से या तो तुम बहुत, तुम खुद बाहर आ जाओ या कोई तुम्हें बाहर खींच ले। तो मैं तुम्हें बाहर खींच सकता हूं, मैं खींच नहीं सकता, मैं तुम्हें बाहर उड़ा सकता हूं, मैं तुम्हें पलायन वेग दे सकता हूं। तो बस वही पलायन वेग दे दूंगा एक क्लिक करके। चलो देखो भाई, तो अब यहां पर आवेश की विमा क्या होती है? आवेश की विमा, तो सर आवेश की विमा कैसे निकालेंगे? देखो विमा निकालने के लिए हमें कोई सूत्र पता होना चाहिए। तो अभी अभी हमने एक सूत्र पता किया था, धारा बराबर होता है आवेश बटे में समय। तो आवेश जो होता है वो होता है धारा इंटू समय बराबर होता है आवेश के। धारा इंटू समय बराबर होता है आवेश के। क्या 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 धारा मूलभूत राशि है? बिल्कुल सर, धारा मूलभूत राशि है। तो यहां पर हम लिख सकते हैं धारा के लिए ए और समय के लिए T, A one T one, यह हमारे लिए आवेश की विमा आ गई, आवेश की विमा आ गई। या हम इसे चाहे तो ऐसा भी लिख सकते हैं M zero L zero T one A one, बात बराबर ही है क्योंकि एम और एल द्रव लंबाई और द्रव्यमान नहीं है इसमें, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम इसमें एक और, अच्छा क्या मात्रक और विमात्रक सबको कहानी चमकती है? अब आगे आगे हम नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे आवेश के विशिष्ट गुण। सबसे इंपॉर्टेंट सी बातों में से एक कि भैया आवेश जो हमने पढ़ लिया, इस आवेश के गुण क्या क्या होते, आवेश के विशिष्ट गुण क्या क्या होते, वो अब हमें समझना है। एक एक करके कहानी की शुरुआत करेंगे, एक एक करके इसके बहुत सारे विशिष्ट गुण पढ़ेंगे और उसके बाद में इसके न्यूमेरिकल की तरफ भी हम बढ़ने लग जाएंगे धीरे धीरे, ठीक है। चलो तो नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे आवेश के विशिष्ट गुण। कुछ गुण आप बताओगे, कुछ गुण मैं बताऊंगा, है ना। तो कुछ बेसिक गुणों से शुरुआत करते। हाँ, एक गुण बहुत बार बहुत सारे बच्चों ने बता दिया, हाँ तीन चार बच्चों ने बात बताई, बिल्कुल अदिश राशि। अब क्या सभी एक ही चीज बताओगे, और भी कुछ बताओ? हाँ, सब लोग मिलकर बोल रहे हैं सर कि आवेश जो होता है, पॉइंट नंबर वन, आवेश आवेश अदिश राशि होता है, आवेश अदिश राशि होता है। सर आवेश अदिश राशि होता है कैसे? आवेश के पास दिशा नहीं होती है, वो उसका परिमाण होता है। जैसे अगर मान के चलो तुमने बोला एक कुलम आवेश, दो कुलम आवेश, चार कुलम आवेश, आठ कुलम आवेश, तो वो आवेश के साथ दिशा नहीं बोलते हम कि उत्तर दिशा में, पूरब पश्चिम, आई दिशा में या एक्स दिशा में, वाई दिशा में, जेड दिशा में दिशा नहीं होती, उसमें केवल परिमाण होता है। तो आवेश अदिश राशि होता है। पॉइंट नंबर टू, यार कुछ ऐसा बताओ जो बिल्कुल बेसिक था और तुम लोग छोड़ रहे हो। हाँ, आवेश एक वस्तु से दूसरी वस्तु पर ट्रांसफर कर सकते हैं। अच्छा, बड़ा क्यों छोटा क्यों कब कब यूज होता है बेटा? बड़ा क्यों छोटा क्यों? रोशन पांडे है ना, तेरा घर का नाम और बाहर का नाम अलग अलग है, लेकिन तू आदमी तो वही है ना, व्यक्ति तो वही है। कभी छोटा भी लिख सकते हो, बड़ा भी लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता उसमें।
आदित्य राठौर, कोई बात नहीं बेटा, आप कोई समस्या वाली बात नहीं ना, आप और भी कहीं से देख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको समझ में आना चाहिए, कहीं से भी पढ़ो, यह ज्यादा जरूरी है। क्वांटीकृत होता है। सबसे बेसिक सी बात, सबसे इंपॉर्टेंट सी बात कि अगर हमारे पास, हमारे पास समान प्रकृति के आवेश, समान प्रकृति के आवेश, बताओ भाई क्या करेंगे? समान प्रकृति के आवेश, पॉजिटिव और पॉजिटिव आवेश, नेगेटिव नेगेटिव आवेश, क्या करेंगे? समान प्रकृति के आवेश एक दूसरे को क्या करेंगे? आकर्षित या प्रतिकर्षित? आकर्षित या प्रतिकर्षित? हाँ, अट्रैक्टिव एंड रिपल्सिव, बिल्कुल सही बात। दो आवेश कभी नहीं काटते। ये, ये एक तो ये पता नहीं किस यूट्यूबर का नाम रख लिया एलविश विलविश ना, हरकतें भी तेरी उसके जैसी ही है। दो आवेश एक दूसरे को कभी नहीं काटते। अबे कौन से युग से है वो? था दो विद्युत धाराएँ या वहाँ पर चुंबकीय जो बल रेखाएँ थी या विद्युत बल रेखाएँ थी, वो एक दूसरे को नहीं काट रही थी। दो आवेश एक दूसरे को नहीं काटते। कुछ भी वहाँ से पढ़ा, यहाँ भी बोलेंगे, वहाँ भी बोलेंगे, हर जगह बोलेंगे। कुछ भी बोलना है तो बोलो बस। समान प्रकृति के आवेश एक दूसरे को क्या करेंगे? प्रतिकर्षित करेंगे। सबसे पहली बात और इंपॉर्टेंट सी बात है ना, तो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और समान और सॉरी विपरीत प्रकृति और विपरीत प्रकृति के आवेश, प्रकृति के आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। मतलब क्या हुआ इसका? मतलब ये हुआ सर कि अगर हमारे पास, हमारे पास एक पॉजिटिव एक पॉजिटिव है तो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, एक नेगेटिव एक नेगेटिव है तो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, है ना। मतलब अगर एक जैसे लोग मिले, तो क्या होगा सर? कुछ ना होगा, है ना, तो चल तुर दूर निकल, तेरे से मुझे बात नहीं करनी ना। लेकिन अगर मान के चलो एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, जैसे चिंटू और मुन्नी एक दूसरे से मिले तो क्या होगा सर? ये विपरीत प्रकृति है एक दूसरे की। क्या है? विपरीत प्रकृति। तो विपरीत विपरीत प्रकृति में आकर्षण होगा और और समान प्रकृति में प्रतिकर्षण होगा। यह सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सी बातों में से एक। चलो पॉइंट नंबर तीन की तरफ आते हैं, पॉइंट नंबर तीन की तरफ आते हैं। पॉइंट नंबर तीन है ना, क्लियर है मामला। ये ये वैसे मुझे लगता है पांचवी छठी क्लास या आठवीं में पढ़ाते हैं ना, पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव दूर भागेंगे, है ना, पॉजिटिव नेगेटिव जो होंगे वो एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। चलो अगली इंपॉर्टेंट सी बात, आवेश। अच्छा, आवेश एक सदिश राशि होती है। हाँ, और बताओ भाई, और पॉइंट बताओ, और पॉइंट बताओ। हम्म, चलिए अगला अगला पॉइंट लिखेंगे। देखो, जब अगर एक आवेश अदिश राशि है तो आवेश को हम आसानी से जोड़ या घटा सकते हैं, है ना। तो यहां पर लिखेंगे हम दो या दो या दो से अधिक अधिक आवेशों को आवेशों को आवेशों को योग किया जा सकता है। ऐसा लिख लो, आवेशों का अदिश योग, अदिश योग किया जा सकता है। अच्छा सर, अदिश योग किया जा सकता है कहने का मतलब क्या है? अदिश योग इसका मतलब क्या हुआ, है ना? अदिश योग मतलब कि अगर मान के चल मेरे पास, है ना, ऐड कर सकता हूं मैं सीधे सीधे, मान के चलो मेरे पास कहीं पर आवेश है पांच कुलम, कहीं पर आवेश है तीन कुलम, मैंने इनको मिला दिया तो टोटल आवेश कितना हो जाएगा, टोटल आवेश कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा? तो सर अगर हमारे पास मान के चलो यहां पर कहीं पर पॉजिटिव आवेश था, है ना, यहां पर मान के चलो मेरे पास प्लस पांच कुलम आवेश था, इसके साथ मैंने प्लस तीन कुलम आवेश को जोड़ दिया तो टोटल कितना हो गया, प्लस आठ कुलम आवेश। कैसे किया? सीधे सीधे जोड़ दिया, इसमें कोई रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है। इसी प्रकार से, इसी प्रकार से अगर मान के चलो मेरे पास कहीं पर प्लस आठ कुलम आवेश था, उसके साथ मैंने, उसके साथ मैंने माइनस बारह कुलम आवेश जोड़ दिया तो कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा? प्लस आठ था, उसके साथ मैंने माइनस बारह कुलम आवेश जोड़ दिया तो क्या कितना आवेश आ जाएगा?
कितना आवेश आ जाएगा सर? यहां पर हम लिख सकते हैं आठ और बारह मिलके माइनस चार कूलम बना देंगे। कितना बना देंगे? माइनस चार कूलम बना देंगे। तो ये छोटी छोटी सी बातें ये हम कर सकते हैं बिना किसी समस्या के, ठीक है। चल अगला पॉइंट, पॉइंट नंबर चार, पॉइंट नंबर चार, आवेश का योग किया जा सकता है, बिल्कुल। अगला पॉइंट, आवेश, आवेश संरक्षित होता है। इसका मतलब क्या हुआ? देखो, इस दुनिया में संरक्षण नियम, संरक्षण नियम केवल चार चीजों के लिए लागू हो सकता है, है ना, चार चीजों के लिए लागू होता है। कौन कौन सी? आवेश संरक्षित होता है, ऊर्जा संरक्षित होती है, और द्रव्यमान, ना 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 ना, द्रव्यमान संरक्षित नहीं होता। रेखीय संवेग और कोणीय संवेग संरक्षित होते हैं। केवल चार चीजों का संरक्षण का नियम है। अच्छा सर, संरक्षण के नियम का मतलब क्या है? आवेश के सं, आवेश संरक्षित रहता है। आवेश के संरक्षण का नियम का मतलब यह हो गया है कि हम ना तो इस दुनिया में नया आवेश बना सकते हैं, ना तो पुराने आवेश को तोड़ सकते हैं। क्यों? क्योंकि ना तो इलेक्ट्रॉन नया बनाया जा सकता है, ना तो इलेक्ट्रॉन को तोड़ा जा सकता है। बस इलेक्ट्रॉन को एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्थानांतरित कर सकते हैं। इसका मतलब आवेश जो है वह हमेशा संरक्षित रहेगा, आवेश कभी भी खत्म नहीं हो सकता, ना तो नया आवेश बन सकता है, है ना। जैसे अगर मान के चलो एग्जाम्पल के लिए मेरे पास यहां पर प्लस सात कूलम आवेश था, इसमें से, इसमें से मैंने निकाल लिया, मैंने इसमें से दो कूलम आवेश निकाल लिया, तो मेरे पास नेट कितना बचेगा? ऐसा लिख देते हैं, मैंने इसमें से दो कूलम आवेश को निकाल लिया तो नेट कितना बचेगा? नेट बचेगा सिर्फ पांच कूलम आवेश। कैसे करा आपने? इसमें से घटा दिया। क्यों? टोटल कितना आवेश था? पहले था सात कूलम आवेश, उसमें से दो कूलम आवेश निकाल लिया तो बचा कितना? पांच। क्यों? क्योंकि आवेश संरक्षित हो रहे। ये बीच में से दो कूलम गया, वो गया कहीं किसी के पास, तो बचा पांच, है ना। ऐसा नहीं है कि बीच में से मामला गड़बड़ हो जाएगा, डालम डोल हो जाएगा, है ना। ये ऐसा नहीं है कि जैसे, जैसे पैसा, पैसा संरक्षित नहीं रहता है, पैसे, पैसा संरक्षित रहता है क्या? नहीं सर, पैसा संरक्षित नहीं रहता है। अगर मान के चलो, मान के चलो कि तुमने, तुमने किसी को दिए कि भाई उस तक ये एक लाख रुपए पहुंचा देना, तो उसके मन में क्या आ जाएगा कि यार इतने में से थोड़ा गायब भी हो जाए तो क्या पता चलेगा।
ठीक है, तो कहीं पर कुछ मतलब सरकार ने मान के चलो कि बोला कि हर एक इंसान को, हर एक गरीब आदमी को हम लोग पांच पांच हजार रुपए देंगे, ठीक है, तो पांच हजार रुपए सरकार ने दिए, उससे थोड़ा कम नीचे मिला, उससे कम नीचे मिला, आखिरी में जो है उसे तो बहुत ही कम मिला। मतलब क्या हो रहा है, वह संरक्षित नहीं है, ठीक है, लेकिन आवेश जरूर संरक्षित है, आवेश जरूर संरक्षित है। अब यहां पर इसी प्रकार से, अच्छा मुझे उम्मीद है कि यार ये तो तुम कर लोगे ना, इसमें अगर मैं बोलूं कि और आवेश घटाया जोड़ा तो जोड़ घटाओ जैसा ही है, आवेश संरक्षण का नियम। अच्छा अगली बात देखते हैं, आवेश अपरिवर्ती है, आवेश अपरिवर्तीय, अपरिवर्तीय होता है। आवेश अपरिवर्तीय होता है का कहने का मतलब क्या है, है ना, आवेश अपरिवर्तीय होता है इसका कहने का मतलब क्या है सर? ये कैसे कहते हैं अपरिवर्तीय, मतलब बदल नहीं सकता। आप ही तो बोलो कभी तोड़ नहीं सकते, हाँ, लेकिन बदल नहीं सकता इसका मतलब क्या है? देखो सबसे पहली बात तो हमें समझना होगा कि क्या परिवर्तीय है, है ना, मतलब कौन सी राशि जो है वो बदल सकती है, या रिलेटिव बोलते हैं ना इसे, नॉन रिलेटिव वो उसे रिलेटिव बोलते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मान के चलो हमारे पास एग्जाम्पल से समझते हैं इसको, द्रव्यमान जो है, द्रव्यमान, तो द्रव्यमान जो होता है, द्रव्यमान परिवर्तीय होता है, परिवर्तीय होता है। इसका कहने का मतलब क्या है? इसके कहने का मतलब यह है कि द्रव्यमान जो है, अगर हमारे पास, हमारे पास किसी भी वस्तु को हमने, जैसे इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है, इनको बहुत तेज चला दो, एकदम तेज सन्नाटे में निकल जाए, है ना, एकदम तेज, कितना तेज सर, स्पीड ऑफ लाइट, प्रकाश की चाल के करीब तक चला दो, तो यहां पर वन, ये m बराबर होता है m naught upon one minus V square by C square. इस सूत्र से हम ये पता कर सकते हैं कि जब किसी वस्तु को बहुत तेज चला जाए तो उसका द्रव्यमान क्या हो जाता है। तो यहां पर जब स्पीड बढ़ाई जाए, मतलब ऐसा नहीं कि बीस, 20 मीटर पर सेकंड, 30 मीटर पर सेकंड, नहीं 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 नहीं, नहीं, ऐसा कुछ 10 की घात 5 मीटर पर सेकंड से, 10 की घात 8 मीटर पर सेकंड से, 10 की घात 6 मीटर पर सेकंड से इतना तेज चल रहा है, तो इतना तेज चलेगा तो इसका द्रव्यमान जो है वह बढ़ जाता है, है ना, वो भारी हो जाती है। और एम नॉट क्या है? एम नॉट जो है रेस्ट मास, विरामावस्था में जो द्रव्यमान होता है, विरामावस्था का द्रव्यमान, विरामावस्था में द्रव्यमान पिंड का या वस्तु का, ये इलेक्ट्रॉन का कण है वैसे तो, मतलब हम बड़ी चीजों को इतना तेज नहीं चला सकते, लेकिन इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन वगैरह को चला सकते इतना तेज। तो ये वेग पर निर्भर करता है, है ना। अल्टीमेटली हमें क्या पता चला कि ये वेग पर निर्भर करता है द्रव्यमान, लेकिन आवेश जो है, आवेश अपरिवर्तीय है। तो इसका तात्पर्य क्या हुआ, वेग पर, इसका तात्पर्य हुआ वेग पर निर्भर नहीं करता, वेग पर निर्भर नहीं करता। वेग कितना भी बढ़ा दो, कितना भी कम कर दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। क्लियर है कहानी? तो यह सब कुछ इंपॉर्टेंट से पॉइंट्स थे, इंपॉर्टेंट सी बातें थी जो हमें पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं हम अगले इंपॉर्टेंट से पॉइंट की तरफ। अगला इंपॉर्टेंट सा पॉइंट है ना। अच्छा भाई, और कोई सा पॉइंट किसी के मन में, और कोई सा पॉइंट? टेलीग्राम आईडी बता दो। हाँ बेटा, आप टेलीग्राम पर इसके नोट्स जो आज क्लास खत्म करवाऊंगा मैं, इसके नोट्स पा सकते हो, है ना। इसमें आपको टेलीग्राम पर सर्च करना होगा SP sir underscore Doubtnut, या आप Doubtnut NEET Hindi medium भी सर्च कर सकते हो, ठीक है। तो Doubtnut NEET Hindi medium का टेलीग्राम चैनल मिलेगा, या आप SP sir underscore Doubtnut भी लिख सकते हो, ठीक है। तो इससे भी आप ये वाले नोट्स पा सकते हैं, ठीक है। चलो ओके, आगे बढ़ते हैं हम। हाँ भाई, एक लास्ट पॉइंट की तरफ हम जाते हैं जिसे, हाँ एल्जेब्रिक सम करवा दिया बेटा। चलिए तो अगले पॉइंट की तरफ या लास्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं हम, जिसे बोलते हैं कि आवेश जो होता है वो क्वांटीकृत होता है। क्वांटीकरण, क्वांटीकरण या आवेश का क्वांटीकरण, क्वांटीकृत होना या क्वांटीकरण होना, इसका मतलब क्या होता है सबसे पहले तो ये समझते हैं। क्वांटीकरण मतलब वर्ड का मतलब पहले समझेंगे, फिर उसके बाद में हम आगे बढ़ेंगे। देखो क्वांटीकरण मतलब क्या होता है, जैसे हम इंसान, इंसान क्वांटीकृत है। क्वांटीकृत है मतलब क्या हुआ कि एक इंसान हो सकता है, दो इंसान हो सकते हैं, चार इंसान हो सकते हैं, हजार हो सकते हैं, लाख हो सकते हैं, करोड़ हो सकते हैं, डेढ़, पौने दो, एक दशमलव चार, एक दशमलव तीन। क्या कभी तुमने एक दशमलव तीन इंसान देखे हैं?
क्या कभी तुमने 1.3 इंसान देखे हैं? नहीं सर, इंसान या तो एक हो सकता है या दो हो सकता है या तीन हो सकता है, है ना। जानवर अगर हम बात करें या पशु की बात करें, जैसे अगर हमने बोला भाई डॉगी या सर कुत्ते, एक कुत्ता, दो कुत्ता, तीन कुत्ते, चार डॉगी हो सकते हैं। बिल्ली 1 2 3 4 5 6 15 50 हजार हो सकते हैं, लेकिन डेढ़ बिल्ली कहीं नहीं हो सकती है, साढ़े चार बिल्लियां नहीं पाई जा सकती है। तो इसका मतलब क्या है, यह क्वांटीकृत है, है ना। पूर्ण गुणज के रूप में हम इसे पा सकते हैं किसी भी वस्तु का। मतलब क्वांटीकृत मतलब क्या होता है, पूर्ण गुणज के रूप में, ठीक है, मतलब 1 2 3 50 60 हजार ऐसे हो सकते हैं। इसी प्रकार से जो आवेश होता है वह भी क्वांटीकृत होता है। तो आवेश क्वांटीकृत होता है, इसका मतलब क्या है, तो किसी भी वस्तु पे जो संभव आवेश है, किसी भी, किसी भी वस्तु पर संभव आवेश, संभव आवेश Q बराबर होगा NE के, है ना, या प्लस माइनस NE। हाँ भाई, एक बोल रहा था कैपिटल Q small q कुछ भी लिख सकता, कैपिटल Q भी लिख ले स्मॉल q भी लिख ले, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ है कि किसी भी वस्तु पे आवेश आएगा तो देखो यार उसके पास आवेश आया तो या तो मैं उसे एक इलेक्ट्रॉन दूंगा, दो इलेक्ट्रॉन दूंगा, तीन इलेक्ट्रॉन दूंगा, तो नेगेटिव आवेशित होता जाएगा। तो उसके पास टोटल आवेश कितना हो सकता है, उसके पास आवेश हो सकता है सर एक इलेक्ट्रॉन के बराबर, दो इलेक्ट्रॉन के बराबर, तीन इलेक्ट्रॉन के बराबर, चार इलेक्ट्रॉन के बराबर, पांच इलेक्ट्रॉन, छह इलेक्ट्रॉन, सात इलेक्ट्रॉन के बराबर। उसके पास हर कभी हर कोई आवेश पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो यहां पर जो n का मान है, n का मान जो है वो 1 2 3 4 5 हो सकता है, कोई भी प्राकृत संख्या हो सकती है, है ना, कोई भी प्राकृत संख्या आ सकती है, 1 2 3 4 5 6। तो यह, यह हमारे पास आवेश संभव है, यह हमारे पास आवेश संभव है। क्यों संभव है? क्योंकि मेरे पास न्यूनतम एक इलेक्ट्रॉन हो सकता है, दो इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, चार इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, पांच इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, छह इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, उससे उसके बीच में कोई भी संख्या पॉसिबल नहीं है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन उसके बीच में पॉसिबल नहीं है। तो n क्या है, n, n actual में n जो होगा वह यह हो सकता है, और n actual में है क्या, इलेक्ट्रॉन की संख्या, इलेक्ट्रॉन की संख्या। और ई क्या है? ई जो है वो एक इलेक्ट्रॉन का आवेश 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन कूलाम, 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन कूलाम आवेश है। मतलब क्या हुआ कि अगर मैं किसी भी वस्तु पे आवेश देखूं तो वो तो एक इलेक्ट्रॉन के बराबर, दो इलेक्ट्रॉन के बराबर, तीन इलेक्ट्रॉन के बराबर हो सकता है। तो न्यूनतम आवेश जो संभव होगा वो कितना होगा? 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन कूलाम के बराबर। ठीक है, तो इतना लिख लिया सभी ने? क्या सभी चीतों ने ये लिख लिया? क्या सभी चीतों ने ये लिख लिया? हाँ बेटा, अध्यारोपण का जो है वो मैंने लिखवा दिया ना, योग किया जा सकता, तो अध्यारोपण बात बराबर ही होगी। ठीक है, वैसे इसमें अदिश, ये अदिश है ना, तो इसमें सदिश अध्यारोपण का सिद्धांत तो लगेगा नहीं। चलिए, तो न्यूनतम है ना, अब इसमें बहुत सारी बातें करनी है हमें, तो अगला ही बात लिखेंगे, न्यूनतम संभव आवेश क्या हो सकता है? n बराबर वन हो सकता है। तो यदि n बराबर वन होगा तो q का मान कितना आ जाएगा सर? Q बराबर होगा 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। तो इस दुनिया में जो सबसे कम आवेश संभव है किसी भी वस्तु पे वो 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन कूलाम है, इससे कम आवेश संभव नहीं है इस दुनिया में। ठीक है, मतलब कि देखो 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन कूलम संभव है, या इसके अलावा अगर हम देखें n की वैल्यू टू रख देंगे, n की वैल्यू टू रख देंगे तो क्या आ जाएगा? Q बराबर सर टू इंटू ई हो जाएगा, या हम लिखेंगे two into one point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन कूलम, या मैं चाहूं तो इसे three point two into ten के पावर माइनस नाइनटीन कूलम लिख सकता हूं। तो अगला आवेश इतना संभव है, इसके बीच में, इसके बीच में मतलब वन पॉइंट सिक्स और थ्री पॉइंट टू, इसके बीच में जैसे मैंने बोला two point two, two point four, three point one, two point nine into ten के पावर माइनस नाइनटीन कूलम आवेश संभव नहीं है, है ना, इसके बीच का आवेश संभव नहीं है। जो संभव आवेश है वो one point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन, three point two into ten के पावर माइनस नाइनटीन कूलम आवेश ही संभव है। क्लियर है मामला? तो यह बहुत इंपॉर्टेंट सी बात है जो हमें पता होना चाहिए। अच्छा, तो आज की क्लास अभी हम इतनी रखेंगे, इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स जो है वो अगली क्लास में हम और प्रैक्टिस करेंगे। जाने से पहले मैं एक होमवर्क में क्वेश्चन देना चाहूंगा आपको। होमवर्क में क्वेश्चन आपको पता करना है कि एक कूलम आवेश में, एक कूलम आवेश में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी।
एक कूलम आवेश में इलेक्ट्रॉन की संख्या कैसे पता करना है? Q बराबर NE रखना है, E की वैल्यू मैंने आपको बता दी है। आवेश अगर एक कूलम हो जाए, है ना, Q बराबर एक कूलम हो जाए तो इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी आएगी, ये पता करना है आपको। ठीक है, तो आज की क्लास में इतना पढ़ा, एक बार रिवाइज करना है। इसके अलावा होमवर्क में आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी जिसमें जितना मैंने पढ़ाया उस पर आधारित कुछ क्वेश्चन है, वो क्वेश्चंस जो है वो आप अटेम्प्ट करेंगे, वो आप ट्राई करेंगे। और इसके बाद में कल केमिस्ट्री की क्लास होगी, परसों फिर से फिजिक्स की क्लास होगी। तो परसों जो फिजिक्स की क्लास होगी, मतलब कि शनिवार के दिन जो फिजिक्स की क्लास होगी बेटा, उस क्लास में मैं आपको ये वाला क्वेश्चन भी करवाऊंगा और जो होमवर्क के क्वेश्चन थे उसके जैसे और भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाऊंगा। ठीक है, तो इस क्लास का फायदा उन्हीं बच्चों को मिलेगा, उन्हीं बच्चों को मिल पाएगा जो रेगुलर रहेंगे, जो नियमित रूप से होमवर्क करेंगे और साथ ही साथ जो क्लास में बताया जा रहा है उसको बढ़िया से कॉपी में लिखकर रिवाइज करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आप भी, है ना, जैसे देखो ये ये हम फ्री क्लासेस क्यों शुरू करें, काफी सारे बच्चे थे कि सर हम लोग आरंभ बैच अफोर्ड नहीं कर सकते, सर हमें पढ़ने का हक नहीं है क्या? है, सबको पढ़ने का हक है, इसीलिए ये वाली क्लासेस एक्स्ट्रा की जा रही है। इसीलिए आपको सब कुछ डिटेल में ना, ये आज मैंने बिल्कुल बेसिक से बिल्कुल डिटेल में सारी बातें आप लोगों को पढ़ाई है। ठीक है, तो अगर आप लोग भी कनेक्ट हो रहे हो, आप लोग यहां पर जुड़ रहे हो, आप सारी क्लासेस देख रहे हो, तो इसलिए आपको अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर भी करना होगा। और इसके अलावा इसके अलावा आप लोगों को ये क्लास के बाद में जो मैं बताया जा रहा हूं वो करना ही होगा। क्लास कैसी लगी नीचे कमेंट में जरूर लिखना है और मुझे वादा करना है कि अगली क्लास से आप लोग रेगुलर रहोगे और जो भी होमवर्क के क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं वो बिल्कुल करोगे। क्या SP Sir के सभी चीते होमवर्क और क्लास रेगुलरली करेंगे, हाँ या ना? ये आपको क्लास खत्म होने के बाद में नीचे कमेंट जरूर करना है। अब हम मिलेंगे परसों की क्लास में, इसी को आगे बढ़ाएंगे, L2 इसका लेक्चर नंबर टू करेंगे। Thank you, tata, bye bye.